नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों आप सभी लोग का करंट अफेयर का जो प्रैक्टिस सेट है वो डेली बेस पे चलाया जा रहा है। आप सभी लोग के लिए एनटीपीसी प्लस आपका देखा जाए तो हर एक एग्जाम के लिए आपके लिए ये सेट देखा जाए तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसमें आपको एक सेट में 50 क्वेश्चन देखने को मिलेगा जो एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप सभी लोग PDF Download कर लीजिए। इसमें आपको देखा जाए तो बहुत ज़्यादा हमारे हिसाब से देखा जाए तो इसमें आपको टोटल 26 प्रैक्टिस सेट है और हर एक प्रैक्टिस सेट में 50 आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। छः प्रैक्टिस सेट पहले ही ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है, तो उसको जाइए रिवीजन कर लीजिए। और हाँ, एनटीपीसी के लिए थोड़ा सा आप सभी लोग को बता दें कि एनटीपीसी के लिए आप सभी लोग को जीएस का प्रैक्टिस सेट आज से शुरू हो जाएगा। प्लस आप सभी लोग का एनटीपीसी का जिसका लेट से एग्जाम है या फिर जिसका अभी एग्जाम नहीं है, थोड़ा कुछ दिन बाद होने वाला है, उसके लिए मैं सेंटर पे जाके एग्जाम रिव्यू करूंगा ताकि आप सभी लोग क्वेश्चन को पता चल पाए, प्लस आप उसके हिसाब से अपना तैयारी कर पाएँ, ताकि आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर पाएँ एनटीपीसी में भी। ठीक है, आपको सभी लोग को बात क्लियर होगा। अगर आप सभी लोग चाहते हैं कि हाँ एनटीपीसी का एग्जाम रिव्यू किया जाए ताकि आपको बेस्ट से बेस्ट क्वेश्चन का पता लगा पाए कि आखिर करंट अफेयर में कौन सा प्रश्न पूछा जा रहा है, उसके बाद मैथ्स में किस तरीके से और रीजनिंग वगैरह में किस तरीके से, तो उसके हिसाब से आप बेस पे अपना अपना रिवीजन प्लस अपना और भी बेहतर तरीके से तैयारी कर पाएँ। तो चलिए कमेंट कीजिएगा, मैं आपके कमेंट का वेट करूंगा। पहला प्रश्न है कि एएसआई के साथ किस संस्थान ने स्मारकों की, की बहाली के लिए दो इतालवी इतालवी संस्थाओं के साथ एक समझौता किया है? बताइए, तीन सेकंड का समय दिया जाएगा आपको। तो इसका उत्तर हो जाएगा option A IIT Kanpur. IIT Kanpur हो जाएगा आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे एएसआई के साथ स्मारकों की बहाली के लिए यहाँ पे इतालवी संस्थाओं के साथ एक समझौता किया है आईआईटी कानपुर के साथ। अगला प्रश्न है कि शहर को प्लास्टिक मुक्त करने के उद्देश्य से किस शहर में प्लास्टिक प्रीमियम लीग की शुरुआत की गई है? पूरा क्वेश्चन को देखिएगा और अपना करंट अफेयर में बेस्ट से बेस्ट स्कोर कीजिएगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा option B Indore. Next question है कि भारतीय सेना द्वारा बनाया गया सुरक्षित स्वदेशी ऐप कौन है जिसमें टेलीग्राफ टेलीग्राम और व्हाट्सएप जैसी सुविधा है? बताइए। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए साई, यानी एस ए आई, यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के नव नवनियुक्त नवनियुक्त सूचना आयुक्त कौन है? बताइएगा। चलिए बताइएगा। तो देखिए इसका उत्तर आपका चौथे का क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, यशवर्धन कुमार सिन्हा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ने किसे 2019-20 के लिए ए I double F पुरुष फुटबॉल ऑफ द ईयर पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है?
तो इसका उत्तर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन ए गुरप्रीत सिंह संधू, यानी देखा जाए तो आपका यहाँ पे उत्तर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि किस देश के अंतरिम राष्ट्रपति ने विदेश मंत्री मोक्टर ओने को नया प्रधानमंत्री नामित किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा माली। माली यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। भारत ने हाल ही में किन दो देशों के साथ बौद्धिक संपदा के क्षेत्र में समझौता किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए डेनमार्क और अमेरिका यहाँ पे उत्तर हो जाता है। असम और एकमात्र महिला मुख्यमंत्री का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे सैदा अनवरा तैमूर हो जाएगा। एक एक क्वेश्चन को देखिएगा, इंपॉर्टेंट सभी प्रश्न है। भारत अमेरिका के बीच तीसरे टू प्लस टू वार्ता में नई दिल्ली में हुए सैन्य समझौते का नाम बताइए। तो उसका नाम आप सभी लोग याद रखिएगा, यहाँ पे बेका हो जाएगा, यानी बी ई सी ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में शीर्ष स्थान किस राज्य को प्राप्त हुआ है? तो इसका सही उत्तर देखा जाए तो आपका यहाँ पे हरियाणा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा हाल ही में किस स्थान पर देश का नया बंदरगाह बनाने की मंजूरी प्रदान की गई है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा, वधावन महाराष्ट्र हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक समीक्षा 2019-20 के अनुसार ट्रिलियन डॉलर में जीडीपी के संदर्भ में दुनिया की शीर्ष टेन अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्थाओं में भारत की अर्थव्यवस्था कौन से स्थान पर है, बताइए। तो इसका उत्तर आप सभी लोग का यहाँ पे पांचवें स्थान पर है, याद रखिएगा। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका यहाँ से बनता है। किस राज्य सरकार ने गर्भवती महिलाओं के लिए लंच बॉक्स योजना शुरू की है? यानी जो महिला गर्भवती हैं उनके लिए लंच बॉक्स यहाँ पे देना शुरू किया गया है अपने योजना के अनुसार। तो देखा जाए तो इसका आपका तेलंगाना उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना की शुरुआत की है? तो सही आंसर आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा, यूपी हो जाएगा। भारत ने किस देश से पाम ऑयल आयात को बंद करने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर आपका मलेशिया हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नृत्य कलानिधि पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही आंसर आपका यहाँ पे प्रियदर्शिनी गोविंद हो जाएगा, जो कि यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सितंबर 2020 में केशवानंद भारती का निधन हो गया। उन्होंने 1970 में भूमि सुधार पर किस राज्य सरकार को चुनौती दी थी?
तो इसका सही आंसर देखा जाए तो सत्रह का ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑप्शन ए यानी केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह कहता है किस राज्य सरकार ने महिलाओं के उत्थान के लिए कन्या सुमंगला योजना का शुभारंभ किया है? तो कन्या सुमंगला योजना आप इसको याद रखिएगा, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा, योगी सरकार। ठीक है। हाल ही में चर्चा में रहा डेपसोंग मैदान का संबंध किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश से है? तो इसका उत्तर आपका बी हो जाएगा, लद्दाख यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2020 का खिताब ऑस्ट्रेलिया ने किसे हरा करके जीता है? तो ऑस्ट्रेलिया ने किसे हराया है? तो भारत को हरा करके जीता है। आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि देश का पहला राज्य जिसने स्वयं सहायता समूह के लिए एक विशेष विभाग यानी मिशन शक्ति की शुरुआत की है, तो इसका उत्तर आपका उड़ीसा हो जाएगा, यानी ए उत्तर यहाँ पे हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि कर्पूरी देवी जिनका हाल ही में निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से है? बताइएगा। आप सभी लोग का यहाँ पे सही आंसर आना चाहिए। तो देखिए इसका उत्तर आप सभी लोग का हो जाएगा ऑप्शन बी, मधुबनी पेंटिंग से हो जाएगा। महिला उद्यमिता को प्रोत्साहित करने के लिए किस सोशल प्लेटफॉर्म ने प्रगति पहल की शुरुआत की है? तो आपका फेसबुक यहाँ पे उत्तर हो जाता है। विश्व का पहला डार्क स्काई नेशन किसे घोषित किया गया है? डार्क स्काई नेशन, तो इसका उत्तर आप सभी लोग याद रखिएगा न्यू हो जाएगा, यानी ए उत्तर हो जाता है। अगला प्रश्न है कि भारत में बाघों की स्थिति 2018 रिपोर्ट के अनुसार में, सॉरी, 2018 के रिपोर्ट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखिए इसका उत्तर जब आप देखेंगे तो पहला है कि भारत में कुल बाघों की संख्या उनतीस सड़सठ हो गई है, सही है। मध्य प्रदेश में बाघों की संख्या 526 है, सही है। वर्ष 2014 से 18 में भारत में बाघों की जो संख्या है 33% वृद्धि हुई, यह भी सही है, लेकिन ऑप्शन डी गलत है। अब भारत विश्व की 50% बाघों की आबादी वाला देश है, यह गलत आपका है। बॉब बेटेन जो दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति बन गए हैं, उनका संबंध किस देश से है? तो उनका संबंध देखा जाए तो आप सभी लोग का ब्रिटेन से हो जाता है। ऑप्शन आप सभी लोग ए याद रखिएगा। अगला है कि देश की पहली आदिवासी महिला पुलिस बटालियन किस राज्य में स्थापित की गई है?
तो इसका उत्तर आपका 27 का ऑप्शन बी हो जाएगा बिहार। बिहार उत्तर यहाँ पे हो जाता है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट फ्री करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? तो सही आंसर आपका लग्जमबर्ग हो जाएगा, जो कि आपका यहाँ पे उत्तर सी हो जाता है। अंडमान निकोबार के किस आइलैंड का नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड रखा गया है? तो करेक्ट आंसर आपका 29 का ऑप्शन सी हो जाएगा, रॉस आइलैंड। यानी देखा जाए तो आपका उत्तर यहाँ पे सी करेक्ट उत्तर यहाँ पे हो जाता है। भारत का पहला डायनासोर संग्रहालय एवं पार्क कहाँ पे स्थापित किया गया है, बताइएगा। तो साथियों आपने आंसर किया होगा ऑप्शन ए गुजरात, जो कि करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे ए हो जाता है। नए उपग्रहों की खोज के लिए, यहाँ पे नए उपग्रहों की खोज के बाद किस ग्रह के उपग्रह की संख्या सर्वाधिक हो गई है? तो करेक्ट आंसर देखा जाए तो आपका शनि हो जाएगा, जो कि ऑप्शन बी उत्तर हो जाता है। 2020 में गुजरात में आयोजित होने वाली प्रवासी प्रजाति के लिए संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के कोप थर्टीन शुभंकर किसे बनाया गया है? तो करेक्ट आंसर देखा जाए 32 का तो ऑप्शन सी हो जाएगा, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हो जाएगा, जो कि सी उत्तर यहाँ पे हो जाता है। अगला प्रश्न है कि कौन सा भारतीय नोट बाजार में आधे से अधिक मूल्य की हिस्सेदारी रखता है? ये सभी को पता होना चाहिए। सबसे ज़्यादा आपका जो करेंसी है, मतलब देखा जाए नोट, तो आपका 33 का उत्तर आपका 500, मतलब लेन देन में सबसे ज़्यादा 500 का नोट यूज होता है और सबसे कम यूज आपका 2000 का नोट यूज होता है। यूज तो होता है लेकिन सबसे ज़्यादा अगर देखेंगे रनिंग तो सबसे ज़्यादा आपका 500 का, अगर एटीएम से भी आप निकालेंगे तो सबसे ज़्यादा आपका 500 का नोट ही निकलता है। भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो इसका उत्तर आपका बी हो जाएगा चंद्रिमा शाह, जो कि आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाता है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के पद पर राज्यपाल ने किसे नियुक्त किया है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा आर के महाजन, जो कि आपका यहाँ पे उत्तर ए हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय रेलवे ने अपने पहले रेस्तरा ऑन व्हीलर्स व्हील्स रेस्तरा का शुभारंभ कहाँ पे किया है? तो इसका उत्तर आपका आसनसोल हो जाएगा, जो कि आपका यहाँ पे उत्तर बी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश ने विश्व का पहला वेल बीइंग बजट पेश किया है, बताइएगा। तो देखिए इसका उत्तर आपका 37 का देखा जाए तो आपका डी हो जाएगा न्यूजीलैंड, जो कि राइट आंसर आपका डी हो जाता है।
IS आतंकी सरगना अबू धाबी नहीं अबू बकर अल बगदादी को अमेरिकी सेना ने किस ऑपरेशन के द्वारा मार गिराया है? ये ऑपरेशन वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है और पूछा भी जा सकता है आपके एग्जाम में। तो इसका उत्तर आपका ऑपरेशन जैकपॉट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुस्तक undaunted saving the idea of India के लेखक कौन है? बताइएगा। देखिए इसका उत्तर आपका यहाँ पे पी चिदम्बरम हो जाएगा, जो कि आपका यहाँ पे उत्तर यहाँ पे बी हो जाता है। अगला प्रश्न है कि चंद्रयान टू को कब प्रक्षेपित किया गया था? तो चंद्रयान टू के बारे में सभी को पता होगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, 22 जुलाई 2019 को यहाँ पे प्रक्षेपित किया गया था। हाल ही में फास्टैग चर्चा में रहा, यह किससे संबंधित है? तो फास्टैग याद रखिएगा इलेक्ट्रॉनिक्स टोल सिस्टम से है, यानी ये उत्तर आपका यहाँ पे हो जाता है। अगला है कि असमानता घटाने की प्रतिबद्धता सूचकांक में किस देश को अंतिम स्थान प्राप्त हुआ है? तो इस आप सभी लोग याद रखिएगा, इसका उत्तर आपका दक्षिणी सूडान हो जाएगा, जो कि ए उत्तर यहाँ पे हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आयुष्मान भारत योजना के तहत किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में पहले या फिर सबसे पहले गोल्डन कार्ड जारी किया है? गोल्डन कार्ड का मतलब आप सभी लोग याद रखिएगा, जो हेल्थ कार्ड बनाया जाता है प्रधानमंत्री की, जो आयुष्मान है ना, आप सभी को पता ही होगा। तो इसका उत्तर आप सभी लोग का हो जाएगा ऑप्शन ए जम्मू एवं कश्मीर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the thin mind map पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका उत्तर आपका ए हो जाएगा, धर्मेंद्र राय हो जाएगा, जो कि ए उत्तर यहाँ पे हो जाता है। हाल ही में इसरो के द्वारा गगनयान मिशन के लिए कितने अंतरिक्ष यात्रियों को चुना गया है? तो इसका उत्तर आपका यहाँ पे 12 हो जाएगा, जो कि ए उत्तर यहाँ पे हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बजट 2020-21 के अनुसार दूध उत्पादन को दुगना करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो आप सभी लोग बताइएगा साथियों, आपका 2025 यहाँ पे उत्तर हो जाता है। अगला है कि your best day is today book निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई है? तो करेक्ट आंसर देखा जाए तो आपका अनुपम खेर के द्वारा यहाँ पे लिखा गया है, जो कि सभी ने आंसर यहाँ पे सही किया होगा। मलयालम लेखक एस हरेश को उनके किस उपन्यास के लिए जेसीबी जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो इसका उत्तर आप सभी लोग याद रखिएगा मॉस्टेक हो जाएगा, जो कि आपका यहाँ पे उत्तर डी हो जाएगा। वह कौन सी एकमात्र भारतीय फिल्म है जो 33वें टोक्यो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में शामिल हुई है?
तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी करखानी करखानी संचीवारी, ठीक है, करखानी संचीवारी हो जाएगा। अगला है कि हाल ही में कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पादन निर्यात विकास प्राधिकरण के असम के किस उत्पाद को जीआई टैग दिए जाने की घोषणा की गई है? तो इसका उत्तर आपका तेजपुर लीची हो जाएगा, जो कि आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाता है। तो आप सभी लोग PDF Download कर लीजिएगा पूरा बुक का, जो कि आपको 26 प्रैक्टिस सेट मिलेगा, प्लस आप सभी लोग का जब Current affairs में टॉपिक वगैरह दिया होता है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में यानी आपका Bihar SI PT के लिए जल्दी मिलते हैं, उसके बाद आपका एनटीपीसी का प्रैक्टिस सेट आएगा जीएस का, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं जल्दी ही।